मित्रों नमस्कार, मैं राध किशोरतिवारी लोको पाइलट गुट्स, SECR नाकपुर दिवीजन छेदवाड़ा भारती अर्थवयस्था की रीड भारती रेलवे और भारती रेलवे की रीड लोको पाइलट लोको पाइलट जो की विप्रीत परिस्थितियों से ले करके और हर ऐसे समय पर वो कारे करता है और शकुषल चाहे वो गुड्स ट्रेन हो चाहे वो कोचिंग ट्रेन हो उसको गंतव्य तक पहुंचाता है ना केवल वो पहुंचाता है बलकि उनको सेफ्टी, सेक्योर्टी और पंक्च्वल्टी भी मेंटेन करना एक लोको पाइलट का दायत तो है और हमेशा एक लोको पाइलट उस दायत पे खरा उतरता है इसी के चलते रेलवे में उसकी एक अपनी एहमियत है उसका एक अपना अस स्थान है प्रत्येक लोको पाइलट को चाहिए कि अपने इस एहमियत को ध्यान में रखे हमेशा सजक्ता पुर्वक ड्यूटी करे हमेशा संदक्षा को ख्याल रखे जो भी नए नियम कानून आते हैं संदक्षा आदेस आते हैं हमेशा उनका गहराई से पालन करते हुए उ और कोचिंग कंट्रोल तक की हर करुचारियों को साथ मिलेते हुए वो काम करे। जब कोई समस्या आती है तो उस समस्या में क्विक डिसीजन मेकिंग छमता होनी चाहिए और ततपरता होनी चाहिए। यदि उसमें ये विल्टी है तो स्वभाविक रूप से हमारा भारती रेल जाता है तो उसके लिए बहुत अच्छी बात होगी है कि वह भारती रेल्वे में अपना वह योगदान दे रहा जिस योगदान के लिए उससे जाना जाता है और हमेशा ही जाना जाएगा कि एक लोको पाइलट भारती रेल्वे से लेके भार देश की अर्थव्यास्ता को उचाईयों तक पहुचाने के लिए हमेशा आगे रहता है नास्कार